Migration of monarch butterfly. अब इस टॉपिक को देखकर चंद लम्हों के लिए हम सोचने पे मजबूर हो जाते हैं कि हम इससे पहले जो है जो माइग्रेशन देख रहे थे वो टेरेस्ट्रियल एनिमल्स की थी, लार्ज मैमल्स की थी, लार्जेस्ट मैमल्स की थी और इक्वेटिक मैमल्स की थी और सारे के सारे वर्टिब्रेट्स थे। और अब हम जो है वो माइग्रेशन देख रहे हैं Monarch Butterfly की। बटरफ्लाई जो कि इनवर्टिब्रेट है, जो कि इंसेक्ट है और इसका जो ऑर्डर है वो लेपिडोप्टेरा है, इसकी फैमिली जो है निम्फिडी है, जीनस जो है वो डेंटस है और डेंट जो है स्पीशी जो है वो डेनियस पेपुलस जो है वो है। तो कहाँ जो है वो लार्ज मैमल्स, कहाँ पर जो है टेरेस्ट्रियल मैमल्स, वो तो माइग्रेशन कर सकते हैं, लेकिन क्या जो इंसेक्ट्स हैं जिनका साइज़ छोटा सा है, जिन्हें हम किसी जो है वो सोचने में नहीं ला सकते, तो क्या वो भी माइग्रेशन का फिनोमेना रखते हैं, वो भी माइग्रेट करते हैं? सोचने की बात है। तो जो दुनिया है, जो अल्लाह ताला की बनाई हुई चीज़ें हैं, वो अपने अंदर भरपूर हैरतें जो हैं समो के रखी हुई हैं। सिर्फ हम जो है वो देखने, सुनने और उसको ढूंढने की जो है वो हमें और उसके मुतल्लिक जानने की ख्वाहिश जो है वो हमें उस तरफ ड्रैग करके ले जाती है। अब ज़रा Monarch Butterfly है क्या और इसकी माइग्रेट कैसे करती है, क्या वाकई करती है या हम इसकी किसी थोड़ी सी फ़्लाइट को माइग्रेशन का नाम दे रहे हैं? तो ज़रा इसको हम इन डिटेल देखते हैं। तो पहली बात ये कि Monarch Butterflies में जो है ये जो इसकी जीनस है डेनाडस, इसमें तकरीबन जो है वो थ्री हंड्रेड स्पीशीज़ हैं और ये वर्ल्ड वाइड है, तमाम जगहों पर पाई जाती है, पाकिस्तान में भी जो है ये पाई जाती है और आपने अक्सर देखी हो, लेकिन कभी उसको इस जो है वो एंगल से नहीं देखा होगा। मगर इसमें जो है वो फोर स्पीशीज़ ऐसी हैं जो सिर्फ नॉर्थ अमेरिका में पाई जाती हैं और उसमें से भी जो है ये Monarch Butterfly है, फिर उसके बाद ग्रीन Monarch Butterfly है, ट्रॉपिकल मिल्क वीड बटरफ्लाई है और सोल्जर बटरफ्लाई है। इनके साइंटिफिक नेम्स भी साथ लिखे हुए हैं। अब ये सब की सब जो हैं वो स्पीशीज़ हैं, तो स्पीशीज़ के अंदर थोड़ा थोड़ा फ़र्क जो है वो कैसे है? तो Monarch Butterfly जो है ज़रा इसको देखिए। पहली बात तो ये, जैसे ही हम लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं मोनार्च, मोनार्च का मतलब होता है शाही या रॉयल। तो जब शाही या रॉयल आता है तो इसका मतलब होता है कोई बड़ी चीज़। तो इसको इसी कॉन्सेप्ट में लीजिएगा कि ये एक बटरफ्लाई ऐसी है जिसका साइज़ जो है वो बाकी रेस्ट ऑफ द बटरफ्लाइज से ज़रा बड़ा है, इस स्पीशी का जो है स्पेसिफिकली। इसमें Monarch Butterfly और जो है उसके बाद जो वेसरी बटरफ्लाई है वो, उसके बाद क्वीन बटरफ्लाई और सोल्जर बटरफ्लाई, इन सब की जो है वो पिक्चर कंपैरेटिवली जो है दिखाई गई है। अच्छा, Monarch Butterfly में क्या ख़ास बात है, इसको कैसे हम पहचानते हैं? दर हकीकत ये जो इसका ऑरेंज जो है वो।
कलर है विंग्स के ऊपर वो, और उसके बाद जो साइड्स के ऊपर वाइट वाइट डॉट्स होते हैं, ये जो पैटर्न है ये Monarch Butterfly का जो है वो एक करेक्टरिस्टिक फीचर है। ये इसके जो है वो फ्रंट विंग्स हैं, ये वाले इसके जो हैं वो हाइंड विंग्स हैं। अब इन सब के अंदर गौर से देखना है कि इनमें ये जो जो पैटर्न है इनकी वेन्स का और इनके डॉट्स का, क्या वो इनमें डिफरेंट है। Look at the monarch butterfly, इसमें जो है वो ये जो फ्रंट विंग्स हैं उसका जो एंड है उसमें जो है डबल रो है और ये डार्क वाला जो एंड है वहाँ पे ब्लैक बैंड है, उसके ऊपर जो है वाइट डॉट्स हैं। इसी तरह तकरीबन जो है वो एंड वाला जो कॉर्नर है वहाँ पर जो है वो ब्लैक डॉट्स जो हैं दो रोज़ के अंदर प्रेजेंट है। तो ये जो ब्लैक डॉट्स हैं अगर गौर करें तो ब्लैक डॉट्स जो हैं जो विंग्स होते हैं फोर विंग्स, उनकी पहली जो वेन होती है वो हमेशा अनब्रांच्ड होती है, उसे हम कोस्टा वेन कहते हैं। तो ये कोस्टा वेन से स्टार्ट होकर जो है वो नीचे तक आ रहे हैं, लेकिन एनल वेन तक नहीं है। अब ये यहाँ पर जो इसका हाइंड विंग है, इस हाइंड विंग के अंदर जो है ये भी दो हैं, तो यहाँ पर देखिए इनके हाइंड विंग के इस पार्ट से स्टार्ट हो रहे हैं एक ब्लैक बैंड और उसमें जो है वो बड़ी खूबसूरत जो है दो रोज़ हैं वाइट जो है वो स्पॉट्स की। ये उसका करेक्टरिस्टिक फीचर है Monarch Butterfly का। अब इससे मिलती जुलती जो है वो विसरी बटरफ्लाई है। अब इसमें ज़रा गौर से देखिए इसमें क्या है, इन Monarch Butterflies में ये जो वेन्स हैं ये बहुत वाज़ेह हैं। लुक एट दिस, ये बड़ी थिक वेन्स जो हैं वो पाई जाती हैं, लेकिन यहाँ पर इसमें थिक वेन्स तो हैं, लेकिन यहाँ यहाँ जो है वो ये वाला हिस्सा जो है यहाँ पे ये जो ये ऑरेंज कलर है ये यहाँ Monarch Butterfly में नहीं है। प्लस ये जो हाइंड विंग्स हैं उनके अंदर ये ब्लैक स्ट्रिप जो है, जो कि एक ट्रांसफर सी ट्रिप स्ट्रिप है, वो इसकी आइडेंटिफिकेशन है, ये Monarch Butterfly में नहीं है। यहाँ पे भी ट्रांसफर स्ट्रिप है, यहाँ पे ट्रांसफर स्ट्रिप जो है वो नहीं पाई जाती। अब ये सोल्जर जो है वो Monarch Butterflies है। अब सोल्जर Monarch Butterfly में जो चीज़ सबसे पहले नज़र आ रही वो ये कि इसकी वेन्स जो हैं वो ना फोर विंग्स में ना हाइंड विंग्स के अंदर बहुत प्रोमिनेंट नहीं है। प्लस इसकी जो साइड्स हैं यहाँ पर जो फोर विंग की साइड्स हैं वो इस साइड से डार्कर नहीं है। उसके अलावा जो नीचे वाला हिस्सा है जो हाइंड विंग्स हैं उसमें ब्लैक बैंड तो है, लेकिन उसमें जो डॉट्स की रो है वो सिर्फ सिंगल है ना कि डबल है। इसी तरह जो क्वीन जो Monarch Butterfly है उसके अंदर ज़रा गौर से देखिए, उसमें ये जो साइड्स हैं जो फ्रंट विंग्स और हाइंड विंग की, उसमें साइड्स ब्लैक हैं बैंड के साथ और जो है वो उसमें वाइट स्पॉट्स भी हैं। लेकिन ये जो वाइट स्पॉट्स हैं इन केस ऑफ क्वीन जो Monarch Butterfly है उसके अंदर कोस्टा वेंट से लेकर तकरीबन जो है वो एनुअल वेन जो है यानी पूरा जो फोर विंग है वहाँ तक जो है वो फैले हुए हैं। तो इस तरह आप जो है अमंग डिफरेंट फोर स्पीशीज़ जो है Monarch Butterfly की, उसमें जो स्पेसिफिक Monarch Butterfly है उसको आप देख सकते हैं कि उसके जो हाइंड विंग्स हैं उसके ऊपर जो है वो ब्लैक बैंड के अंदर वाइट जो स्पॉट्स हैं वो दो रोज के अंदर प्रेजेंट हैं, और जो उसका हाई जो फ्रंट विंग है उसमें जो उसका कॉर्नर है वहाँ पर जो है वाइट स्पॉट्स प्रेजेंट है। प्लस इनकी जो वेन्स हैं वो बहुत प्रोमिनेंट हैं। तो यहीं पर हमें जो चार बटरफ्लाइज हैं जो कि बिल्कुल जो स्पीशीज़ चार स्पीशीज़ हैं नॉर्थ अमेरिका के अंदर, वो उनमें से हमें जो हमारी जो टारगेटेड Monarch Butterfly है उसको हमने जो है वो फोकस कर लिया है। इसमें मज़ीद जो चीज़ आप देखेंगे वो इनको कॉमनली हम जो है वो मिल्क वीड या कॉमन टाइगर्स, वंडरर्स या ब्लैक वेंड ब्राउन बटरफ्लाइज भी कहते हैं, कॉमनली जो है वो इनको कहते हैं। इनका आइडेंटिफाइंग फीचर क्या है? ब्लैक, ऑरेंज और वाइट पैटर्न। तो ये आपको नज़र आ रहा है, ब्लैक भी है, ऑरेंज भी है और वाइट पैटर्न जो है उसकी विंग्स के ऊपर है। और विंग स्पैन जो है वो तकरीबन थ्री टू फोर इंचेस होता है। विंग स्पैन ये ये जो जब ये विंग्स जो है वो खोलती है तो एक विंग का जो स्पैन है वो थ्री टू फोर इंचेस है, तो इसका मतलब इसका साइज़ जो है वो बड़ा हो गया है। फिर बेसिकली ये जो है वो तकरीबन हर जगह पे वर्ल्ड वाइड जो है वो पाई जाती है, हवाई में भी है। अब ये हवाई एक जजीरा है बहुत दूर जो है यूएसए की कोस्ट है उससे बहुत दूर। ऑस्ट्रेलिया जो है वो बिल्कुल कहीं किसी के साथ जो है लैंड कनेक्शन नहीं है। न्यूजीलैंड अगेन कोई लैंड कनेक्शन नहीं है, तो वहाँ पे भी Monarch Butterflies पाई जाती हैं। स्पेन में भी हैं। पैसिफिक आइलैंड्स, अब जो पैसिफिक ओशन है वहाँ बहुत छोटे छोटे सारे आइलैंड्स हैं, ये बटरफ्लाइज जो है वो वहाँ पे भी पाई जाती हैं। अब यहाँ पे एक और डिफ्रेंसिएशन भी हमें नज़र आ रही है और वो है मेल और फीमेल Monarch Butterfly की। इसमें मेल जो Monarch Butterfly है उसमें जो वेन्स हैं, लुक एट दिस, ये जो है वो थिन है, प्लस ये यहाँ पर जो है उनके एक छोटा सा आपको ब्लैक स्पॉट सा नज़र आ रहा है। लेकिन जो फीमेल है उसके अंदर एक तो ये वेन्स जो है वो थिक है, दूसरा ये जो ब्लैक स्पॉट है इस जगह पर वो जो है हमें नज़र नहीं आ रहा। ये जो ब्लैक स्पॉट है ये जो है वो मेल Monarch Butterfly की आइडेंटिफाइंग फीचर है। क्या इसका जो है वो कोई काम है और या जो है इसका कोई फंक्शन है? तो यहाँ से अगेन हम देख सकते हैं कि इसमें जो ये जो मेल Monarch Butterfly इसमें ये जो आ, आ, जो आपको ब्लैक स्पॉट जो है वो विजिबल है, बेसिकली ये सेंट ग्लैंड है ऑन देयर हाइंड विंग और जो है यूजुअली ये स्मॉलर जो होते हैं मेल Monarch Butterflies होते हैं, ये सेंट जो सिक्रीट करते हैं या रिलीज करते हैं तो वो बेसिकली जो फीमेल Monarch Butterfly है उसको अट्रैक्ट करने के लिए फॉर्मेटिंग जो है वो एक केमिकल सिग्नल होता है जो उनको दिया जाता है ताकि जो है वो जो प्रोसेस है मेटिंग का वो हो सके। और जो फीमेल Monarch Butterfly है उसमें वेन्स थिकर होंगी, ये वाला जो सेंट ग्लैंड है वो जो है नहीं होगा और इसका साइज़ जो है वो बड़ा होगा। यहाँ पे भी आप देख सकते हैं, यहाँ पे जो है उसने विंग स्पैन जो है उसको मेजर करने की कोशिश की है इस पिक्चर के अंदर। ज़रा देखें ये यहाँ से यहाँ तक, तो ये सेंटीमीटर्स के अंदर अगर हम देखें लास्ट स्लाइड में तो वो तकरीबन एट सेंटीमीटर से स्टार्ट हो रहा था और थ्री टू जो है थ्री पॉइंट फाइव से फोर इंचेस तक जो था, तो ये जो है वो इतना बड़ा विंग स्पैन, तो इसका मतलब है इसका ऑटोमेटिकली साइज़ जो है वो कंपैरेटिवली बाकी बटरफ्लाई से बड़ा होगा, इसीलिए इसको मोनार्च या लॉन्ग साइज़ या जो है वो, और टाइगर जो है बड़े टाइगर से जो मुराद ली जाती है कॉमन जो है Monarch Butterfly कि ये बहादुर बहुत है, बहादुर इतना लॉन्ग डिस्टेंस जो है वो कवर करके जाती है। अब लॉन्ग डिस्टेंस में भी हम देखेंगे कि एक इंसेक्ट जो है वो चार हज़ार जो है वो मील्स किलोमीटर्स जो है उसको क्रॉस करता है, लेकिन कैसे, क्या सिंगल स्पीशी क्रॉस करती है या कोई और फिनोमेना साथ में जो है हेल्प आउट करता है।